प्यारे बच्चों, बताइए संकट में कौन है? मैं हूँ कि जो लोग compartment का फॉर्म भरे हैं वे लोग हैं, या जो लोग Scruitiny का फॉर्म भरे हैं वे लोग हैं? बताओ, साफ साफ बताना। मैं थोड़ा सा एटीट्यूड में आकर के ये बातें बोल रहा हूँ और इस नाते बोल रहा हूँ कि मैं जब भी देखता हूँ सौ comment अगर आते हैं तो नब्बे comment पॉजिटिव होते हैं, उसमें से कुछ कमेंट्स ऐसे भी होते हैं ऐसे लगता है जैसे कि उनको बहुत बड़ी तकलीफ हो गई मेरी वीडियो देखने से। बताओ, यूट्यूब पर वीडियो मैं इस नाते लाता हूँ कि आज तक का जो अपडेट है वो मैं आपको बताता हूँ, भविष्य में क्या हो सकता है वो मैं बताता हूँ। मैं फ़ोन करता हूँ, मेरे स्टूडेंट्स फ़ोन करते हैं UP Board से संबंधित अधिकारियों के पास, वहाँ से जो न्यूज़ आती है, वहाँ से जो बातें बताई जाती हैं, वही बातें मैं इस वीडियो के माध्यम से, चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाता हूं। जो मेरे स्टूडेंट्स को रिप्लाई मिलता है विभाग की तरफ से, बोर्ड की तरफ से, मैं उन चीज़ों को आप तक पहुंचाता हूं। और आज कोई अपडेट किसी ने बताया कि फला तारीख को आपकी परीक्षा संपन्न हो सकती है, और दो दिन बाद अगर मैंने फिर फ़ोन किया, उन्होंने कहा ऐसा है कि अभी एक सप्ताह और लेट होगा। तो जैसा मुझे वहाँ से बताया जाता है या जैसा मेरे छात्रों को जिनको मैं पढ़ाता हूँ वीडियो कॉल पर, जो लोग compartment की तैयारी करते हैं मेरे से, जैसा उन लोगों को बताया जाता है, मैं वैसा ही बात वीडियो के अंदर बताता हूँ, समझे? तो जो बच्चा compartment exam की तैयारी कर रहा है वो सिर्फ मेरे से ही नहीं जुड़ा है। मैंने UP Board के बड़े से बड़े अधिकारी का नंबर, हर जिला के जिला विद्यालय निरीक्षक का फ़ोन नंबर मैंने अपने पेड क्लास के छात्रों को दिया है, जो compartment की तैयारी मेरे साथ कर रहे हैं, मैंने उनको दिया है। और वे जब मैं कहता हूं तो फ़ोन भी करते हैं, अपने से भी करते हैं। भाई गर्ज उनको है, गर्ज मुझे है, तो वो फ़ोन करेंगे, मैं फ़ोन करूंगा, जो जानकारी आएगी उनके पास मेरे पास। हम लोग डेली क्लास एक घंटा वीडियो कॉल पर करते हैं, तो आपस में लास्ट में दस मिनट बारह मिनट हम लोग आपस में बात भी कर लेते हैं। भाई किसी ने फ़ोन किया था क्या बोर्ड में, किसी ने UP Board प्रयागराज इलाहाबाद कोई कॉल किया था क्या? तो जो बच्चा कॉल किया रहता बताता नहीं, कोई कॉल करता हम ही एक दो दिन में कर लेते हैं। तो ओवरऑल रोज़ कोई ना कोई हालचाल ले ही लेता है UP Board के शीर्ष अधिकारियों से, सबसे उच्च सचिव से, सेक्रेटरी से। तो जो वहाँ से रिस्पांस आता मैं वही रिस्पांस आपको वीडियो के माध्यम से देता हूँ। और आपको लगता है कि मैं कहीं से भी इधर से उधर बताता हूँ, मैं कौन होता हूँ डेट बदलने वाला, मैं कौन होता हूँ गलत बताने वाला, मैं गलत बता के क्या पाऊँगा, गलत बता के आपका विश्वास तोड़ूंगा तो आप मेरी वीडियो देखेंगे नहीं तो नहीं देखेंगे। तो बच्चा कभी ऐसा आ, मत सोचो, ट्रस्ट करो।
मैं समय निकालता हूँ, सामने से आकर कैमरे के सामने फेस के साथ मैं आपसे बात करता हूँ, पढ़ाता हूँ। मैं ऐसा तो हूँ नहीं कि मैं मुंह छिपा करके ऑफ कैमरा वीडियो बनाता हूँ, आपने मुझे कभी देखा नहीं। जो रियलिटी है वही मैं बताता हूँ बेटा। इस नाते comment करो तो अच्छे comment करो, ख़राब comment बिल्कुल ना करो। और ख़राब comment करके आप मेरे लिए नहीं कुछ ख़राब करते हो, ख़राब comment का मतलब आप अपना दिमाग ख़राब करते हो, आप अपनी अच्छी खासी तैयारी ख़राब करते हो, आप अपने एग्ज़ाम का जो तैयारी है, एग्ज़ाम का जो लेवल अपने माइंड में बना रखा है उसको ख़राब करते हो। और आप मेरे स्टूडेंट्स हो, भले फीस नहीं दे के पढ़ते हो, यूट्यूब पर फ्री वाली क्लास देते हो, फ्री की वीडियो देखते हो, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका मैं नुकसान होना दूंगा। इसका मतलब ये नहीं कि आप मुझे फीस नहीं पे करते डायरेक्टली तो मैं आपके साथ कुछ भी बोल जाऊं या आपके साथ कुछ भी हो जाए तो मुझे उसकी फ़िक्र नहीं है। आप मेरे सब्सक्राइबर हैं, मेरे को मेरे पर विश्वास करके मेरा चैनल सब्सक्राइब किए हैं। आने वाली पीढ़ी में अपने छोटे भाई बहनों को भी मेरे से रिकमेंड करेंगे कि भाई इस टीचर से पढ़ लीजिए, इनका चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। हो सकता है ऐसा ना। तो मैं आज का नहीं देख रहा हूँ, मैं दूर तक दूर तक देख रहा हूँ, दूरदर्शिता मेरे सामने दिख रही है। कुल मिला जुला करके अभी कल परसों में दो बच्चे मेरे साथ compartment वाले जुड़े हैं। उनका कहना था सर मुझे कुछ नहीं आता था, आज के पहले मैं डरा हुआ था, लेकिन आपका पहला क्लास देखा मैंने, पहली वीडियो देखा मैंने, मुझे उम्मीद जग गई कि सर मैं इतने दिनों से कहाँ था, मेरा दुर्भाग्य था कि मैं आपके चैनल को नहीं पाया, मैंने आपको नहीं पाया। काश अगर आप पहले मिले रहते तो पहले ही राउंड में मैं पास हो गया रहता, मुझे compartment exam वाली नौबत नहीं देखने को मिलता। और लगभग लगभग निन्यानवे परसेंट बच्चों ने मेरे से यही बात बोला है। जितने लोग compartment exam की तैयारी मेरे से करने आए, दो दिन चार दिन बाद उनको ऐसा लगा कि हाँ यार यहाँ तो हम पढ़े रहते पहले, तो पहले ही निकल गए रहते। तो देखो बेटा, सच्चाई बाद में जब पता चलती है तो वो अपने लिए ज़्यादा फायदेमंद नहीं होती है अगले पीढ़ी के लिए। जैसे मान लो आप छोटे भाई बहन, रिश्तेदार के छोटे भाई बहन, पड़ोस के छोटे भाई बहन होंगे जो इस साल इलेवन से ट्वेल्थ में जा रहे होंगे, क्या आप चाहोगे कि वे एक बार फेल होकर compartment exam दें? आप बिल्कुल नहीं चाहोगे। तो आप उनको सही डायरेक्शन में पहुंचाओ, सही टीचर से पढ़ने के लिए प्रेरित करो। आपकी नज़र में अगर मैं सही लगता हूं तो आप मेरे से पढ़ने के लिए प्रेरित करिए। बस उनको सही गाइडलाइन देना आपका जिम्मेदारी, आपका जिम्मेवारी है, आपका कर्तव्य है। खैर बातें बहुत होंगी, मैं अपना फ़ोन नंबर एक बार यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि आज के बाद अगर किसी को मेरे से जुड़ के पढ़ना है वीडियो कॉल पर, तो वो जुड़ के पढ़ सके। ये मेरा फ़ोन नंबर हर वीडियो में लगभग दे ही दिया जाता है, ठीक है। तो इसी नंबर पर आपको क्या करना, कॉल करना है, ठीक है। इसी नंबर पर आपको कॉल करना है अगर वीडियो कॉल पे compartment exam की तैयारी करना है तो। इसके अलावा board exam 2025 में अगर आपका कोई कजिन है, छोटा भाई बहन है या आप स्वयं हो, तो 2025 के लिए शाम को बैच चलाते हैं, वीडियो कॉल वो भी चलता है, उस पर आइए, पढ़िए, डाउट पूछिए, अच्छा लगेगा आपको, ठीक है। और एग्ज़ाम कब होगा, ये वीडियो तो बनाए हैं हम एग्ज़ाम के लिए कि compartment exam कब होगा, Scruitiny का रिजल्ट कब आएगा। तो देखो बेटा, compartment exam के लिए पहले था जुलाई का, ध्यान दीजिएगा, पहले क्या डिसाइड किया था बोर्ड ने कि जुलाई का द्वितीय सप्ताह है, लेकिन अब बोर्ड ने डिसाइड कर लिया जुलाई का अंतिम सप्ताह है, जुलाई का अंतिम सप्ताह। अब बोर्ड की तरफ से ये संकेत मिल रहे हैं कि भाई आपके compartment exam जुलाई के अंतिम सप्ताह में संभावित है और जुलाई के द्वितीय सप्ताह में पहले संभावित था। इसके बावजूद कोई डेट अगर बोर्ड की तरफ से आ जाता, कोई सूचना आ जाती, कोई नोटिफिकेशन आ जाता, कोई सार्वजनिक वेबसाइट पर नोटिफिकेशन आता या समाचार पत्रों में, अखबारों में नोटिफिकेशन आता, तो मुझे बड़ी खुशी होती कि चलिए बोर्ड ने कम से कम बच्चों को तसल्ली तो दिया। हम लोग तसल्ली दे रहे हैं लेकिन बच्चे हम लोगों से ऊब गए हैं। सर आप एक ही बात बार बार कहते हो, तो जब बोर्ड की तरफ से कुछ ज़्यादा आपको ठोस पुख्ता सबूत मिलेगा तब आपको लगेगा कि हाँ सर आप सही बोल रहे थे, ठीक है। और रही बात Scruitiny का रिजल्ट, Scruitiny का रिजल्ट आपका कब आएगा, इसके लिए मैंने कहा था Scruitiny का रिजल्ट 25 से 30 जून के मध्य में आपका Scruitiny का रिजल्ट आएगा। 25 तो आज हो गया भाई, आज 25 हो गया, आज से लेके 5 दिन और वेट करो, उसके बाद हम लोग भी धरना देंगे, ट्विटर पर कैंपेन करेंगे, हम लोग भी सड़कों पे उतरेंगे, हम लोग भी विरोध प्रदर्शन करेंगे, लेकिन शांतिपूर्ण तरीके से। आप लोग इस वीडियो को शेयर करो Scruitiny वाले सारे स्टूडेंट्स के पास, compartment वाले सारे स्टूडेंट्स के पास, क्लियर। तो एक जोर लगा करके हम लोग ट्वीट करें, ट्वीट से अगर कोई दाल नहीं गलती है तो ऑन रोड हम लोग भी प्रोटेस्ट करने के लिए उतरेंगे, भले हमारी संख्या नहीं लाखों में होगी, हजारों में होगी, नहीं हजारों में होगी तो सैकड़ों में होगी, ठीक है। तो वीडियो पूरा कंप्लीट जिसने देखा होगा उसको तो समझ में आया होगा कि हाँ सच बात है, हाँ ऐसा होना चाहिए। लेकिन जो शुरुआत में गुमराह हो गया, थंबनेल देख के भटक गया, उसके लिए तो भाई कुछ भी हो सकता है। तो ज़्यादा बात नहीं करेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.